हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों के विशेष डिमांड पर लेकर आ गया हूं एक बार फिर से मैच मूव की एक सीरीज अभी मैं स्टार्ट करने वाला हूं, जिसमें मैच मूव से रिलेटेड सारी बातें हम करेंगे, सारा सॉफ्टवेयर सीखेंगे, जो जो इंडस्ट्री में चल रहा है, कैसे काम होता है, ये सारी चीज़ें सिखाऊंगा। इसमें आपको माया में भी बताऊंगा, मैक्स में भी बताऊंगा, P F track, three D Collider, ये सारे सॉफ्टवेयर्स मिलाकर होंगे, पूरी डिटेल्स में होंगी। तो वीडियो को पूरा फॉलो कीजिएगा, पूरी सीरीज को फॉलो कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो यार, बहुत लोगों को मैं देख रहा हूँ कि सब्सक्राइब भी नहीं किए हैं, लेकिन आ, मेरे सबसे ज़्यादा जो व्यूवर्स हैं वो नॉन सब्सक्राइब्ड हैं, यानी कि वो देखते हैं लेकिन उन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है भाई कि अगर आप हमारे चैनल पे हो और देख रहे हो और कुछ फ़ायदा अगर मिल रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे आपका और हमारा दोनों का थोड़ा थोड़ा बेनिफिट हो जाएगा, आपका तो ज़्यादा ही होगा। तो चलिए फिर बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। सो, आज जो हमारा होने वाला है बेसिकली पीएफ ट्रैक का इंट्रोडक्शन क्लास है, ठीक है। पीएफ ट्रैक का इंट्रोडक्शन क्लास है, सो आपको ज़्यादा हेडेक लेने की ज़रूरत नहीं है और बहुत ही सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे करेंगे, लाइक सारी चीज़ें देखेंगे डिटेल में कि क्या है, किसको क्या कहते हैं। और एक चीज़ और, यहाँ पे आपके जो पीएफ ट्रैक जब भी आप इंस्टॉल करेंगे तो एक बार ध्यान रखिएगा कि कभी कभी आप जब पीएफ ट्रैक इंस्टॉल करते हैं और अगर आपके कंप्यूटर की जो रिजोल्यूशन है, यानी कि आपकी स्क्रीन की जो रिजोल्यूशन है वो अगर प्रॉपर नहीं होगा तो पीएफ ट्रैक नहीं चलेगा। अगर आपका पीएफ ट्रैक ओपन किए और अगर कुछ रिजोल्यूशन का प्रॉब्लम है तो आपके पीएफ ट्रैक के ऊपर एक मैसेज आ जाएगा कि आपका रिजोल्यूशन ये है और इतना रिक्वायर्ड है, तो उसको आप पहले कर लीजिए। तो पहले आप पीएफ वो जाकर अपने कंप्यूटर स्क्रीन की रिजोल्यूशन चेंज कर लीजिएगा, then PF track चालू हो जाएगा। ये जो हम पीएफ ट्रैक यूज कर रहे हैं, ये जो वर्जन है, I think ये जो वर्जन है, कौन सा वर्जन है भाई, सो ये है सेवनटीन, यानी कि टू थाउजेंड सेवनटीन है ये, इसका जो वर्जन है टू थाउजेंड सेवनटीन है। एंड पीएफ ट्रैक जो सॉफ्टवेयर है वो कंप्लीटली नोड बेस्ड है, यानी कि यहाँ पे किसी भी तरीके की आपको ये लेयर्स वगैरह तो नहीं मिलेंगे और ना ही यहाँ पे कोई मेन्यूज है। जैसे आपको बाकी सारे सॉफ्टवेयर्स में तकरीबन तकरीबन मेनू होते हैं, like file, edit, insert, windows, help वगैरह वगैरह, लेकिन यहाँ पे इस तरीके के कोई भी मेन्यू आपको नहीं मिलेगा। सो, ये जो आप देख रहे हैं स्क्रीन, ये है बेसिकली पीएफ ट्रैक का यूजर इंटरफेस। काफी शानदार दिखता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है और काफी अच्छा सॉफ्टवेयर है और इसका जो यूज है वो सबसे ज्यादा हम लोग ट्रैकिंग के लिए यूज करते हैं, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज और बता दूं कि आप जब यहाँ पे ट्रैकिंग के लिए इसका इस्तेमाल करेंगे तो ये काफी पॉपुलर सॉफ्टवेयर रहा है और काफी बढ़िया ट्रैकिंग, अभी तक आपने जितने भी सॉफ्टवेयर में ट्रैकिंग सीखे होंगे, लाइक अगर आपने आफ्टर इफेक्ट्स में देखा होगा, न्यूक में देखा होगा या फिर आपने फ्यूजन में देखा होगा, तो उन सब जगहों से बेस्ट जो ट्रैकिंग होता है वो यहाँ पे होता है और काफी प्रोफेशनल तरीके से काफी डिटेल में ट्रैकिंग होता है।
सो बेसिकली हम इसका ट्रैकिंग के लिए ही इस्तेमाल करेंगे। सो, अगर हम बात करते हैं इसके पाइपलाइन की, तो इसका पाइपलाइन कैसे है, देखो इसमें पाइपलाइन के लिए यानी कि मैच मूव की अगर आप बात करते हैं ना, लाइक अगर आप बात करते हैं मैच मूव की, sorry for the handwriting because ये मैं माउस से ही लिख रहा हूँ तो इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम है। सो, अगर आप मैच मूव की बात करते हैं तो मैच मूव में दो चीजें आती हैं। पहला तो एक आता है कैमरा ट्रैकिंग, यानी कि आपको किसी भी चीज का एक कैमरा ट्रैक करना है, ठीक है। और दूसरा आता है थ्री डी, यानी कि आपको एक थ्री डी एप्लीकेशन चाहिए जहां से इसका फाइनल आउटपुट निकलता है, ठीक है, जहां से आपको इसका फाइनल आउटपुट निकल जाएगा। तो ये चीजें आपको चाहिए, यानी कि ये दो सेगमेंट्स में इसका काम होता है। पाइपलाइन की अगर बात करें, अगर हम पाइपलाइन को समझने की कोशिश करें तो पाइपलाइन में होता क्या है कि आपको सबसे पहले एक फुटेज दिया जाएगा जो कि एक लाइव फुटेज होगा, वो आपको दिया जाएगा। उसके कैमरा को ट्रैक करना है। उसके कैमरा को इसलिए ट्रैक करना है ताकि आप इसके अंदर, यानी कि मतलब इसके अंदर आप सी जी एलिमेंट को प्लेस कर सकें, इसलिए आपको यहाँ पे इसके कैमरा को मतलब इसके लाइव कैमरा को ट्रैक करना है। और उसी कैमरा में हम उस कैमरा को लेके जाते हैं, यहाँ से एक्सपोर्ट करते हैं सॉफ्टवेयर से, पीएफ ट्रैक से, और उसके बाद हम उसको किसी भी थ्री डी एप्लीकेशन के अंदर ले जाते हैं और वहां पे उस कैमरा को इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। उस कैमरा को हम वहां पे इंपोर्ट करेंगे और इंपोर्ट करने के बाद वहां पे सारा सेटिंग जब हो जाएगा तब हम इसके अंदर सी जी एलिमेंट बिठाएंगे। उसके बाद हम इसके अंदर लाइटिंग करेंगे। लाइटिंग जो इसका होगा वो लाइटिंग होगा इसके हिसाब से, यानी कि इसके जो लाइव फुटेज है उसके हिसाब से लाइट मैच करेंगे। एंड then यहां से आप इसका एक आउटपुट निकालेंगे और यहां से जो आउटपुट निकलेगा वो निकलेगा पासेस में, ठीक है, वो पासेस में निकलेगा, यानी कि टारगा फॉर्मेट में आप यहां से निकालेंगे। और फिर ये जो पासेज है ये किसी भी कॉम्प सॉफ्टवेयर में चला जाएगा। अब कॉम्प आप क्या यूज करते हैं, लाइक आफ्टर इफेक्ट्स यूज कर रहे हैं, आप फ्यूजन यूज कर रहे हैं, न्यूक यूज कर रहे हैं, ये पूरा आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। So basically this is the pipeline of match moving thing. अगर सपोज मान लो कि आपने थ्री डी एप्लीकेशन, यानी कि जो थ्री डी आर्टिस्ट है उसके पास आपकी फाइल चली गई, अगर उस बंदे को लगा कि थोड़ा सा कहीं प्रॉब्लम है तो वो तुरंत आपको बोलेगा, अगर कैमरे में इशू है तो कैमरा को वो बोल देगा, आपको दे देगा, एंड then आपको कैमरा को करेक्ट करके वापस से उसको भेजना है। तो वो बस क्या करेगा, जो मॉडल किया हुआ रहेगा उसको जस्ट उसके अंदर डाल देगा, ठीक है। और डाल देगा मतलब क्या, वो लाइटिंग वाइटिंग करेगा, डाल तो आप भी सकते हो, ठीक है, और वो लाइट वाइट करके आपको दे देगा। तो बेसिकली ये जो पाइपलाइन है, ये पाइपलाइन है मैच मूव आर्टिस्ट का, और मैच मूव के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये जो सॉफ्टवेयर है, ये जो सॉफ्टवेयर आपको दिख रहा है, ये आ, काफी अजीब सा आपको दिखेगा क्योंकि आपने पहले कभी इस, इस तरीके के सॉफ्टवेयर पे काम नहीं किया होगा। पहले जो सॉफ्टवेयर था थोड़ा ट्रेडिशनल टाइप के रहता था, मतलब थोड़ा ट्रेडिशनल होता था, लाइक मेन्यू वेन्यू है, लेयर वगैरह है, नोट्स वगैरह है, तो ऊपर में भी मेन्यू वेन्यू रहता था, लेकिन यहाँ थोड़ा डिफरेंट है, बट don't worry, बहुत ही सिंपल है।
अब क्या क्या है, चलिए एक एक करके मैं आपको पहले यहाँ पे समझाता हूँ। तो सबसे पहले ये जो सेक्शन आप देख रहे हैं, ये सेक्शन है आपका <clears throat> node का, यानी कि यहाँ पे आप जो भी नोड्स यूज करेंगे वो सारे नोड्स यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। तो ये नोड्स का सेक्शन है जहाँ पे नोड्स बनेंगे, राइट। यहाँ पे अगर आप आएंगे तो यहाँ पे दो व्यूज हैं। ये व्यू अभी आपको कुछ समझ नहीं आएगा, क्लिक नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे हमने कोई फुटेज अभी इंपोर्ट नहीं किया है। अगर हम बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पर एक आपको सिनेमा व्यू है और यहाँ पे आपको टॉगल स्विच दिया हुआ है और यहाँ पे आपको कुछ ये दिया, लेकिन ये देखो कुछ भी क्लिक नहीं हो रहा है, ठीक है। सो ये क्लिक तब तक नहीं होगा जब तक आप यहाँ पे एक प्रोजेक्ट क्रिएट नहीं कर लेते हैं। तो प्रोजेक्ट चलिए सबसे पहले क्रिएट करते हैं। तो आइए नीचे वाले सेक्शन में, और यहाँ पे आप आओगे तो यहाँ पे तीन ऑप्शंस मिलेंगे। एक तो है ये प्रोजेक्ट्स पैनल का, उसके बाद यहाँ यहाँ ये भी अभी काम नहीं करेगा, सिर्फ प्रोजेक्ट्स खुला रहेगा। क्रिएट करना है तो आप यहाँ पे आएंगे क्रिएट पे, एंड जैसे क्रिएट पे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे आ जाएगा डेटा मैनेजमेंट, और यहाँ पे आपको नाम दे देना है कि आपको क्या करना है। तो जैसे मैं नाम दे देता हूँ इंट्रोडक्शन, और ये फोल्डर को मैं यहाँ से चूज कर लेता हूँ। जैसे आपने चूज किया यहाँ पे फोल्डर आ गया। अब अभी यहाँ पे एक चीज और ध्यान देने वाली बात है कि आप जो चीज <clears throat> लाइक जिसको आप ट्रैक करने वाले हो उसका फ्रेम रेट कितना है वो देना है, कैमरा का अगर कोई प्रीसेट है तो वो भी डाल देना है, एंड डी इंटरलेस वगैरह कुछ है तो डालना है। लेकिन अभी मैं इसको छेड़छाड़ नहीं कर रहा हूँ, अभी जस्ट मैं आपको दिखाता हूँ। जब आपका ये काम हो जाए तो जस्ट आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे आपके सामने पूरा जो सीन है कुछ इस तरीके से आपको दिखना शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं तो आप इनको बंद कर सकते हैं। This is your cinema view, ये देखिए यहाँ पे आपको ट्री व्यू ऐसे मिल गया, डिटेल्स जो भी फुटेज लेंगे उसके बारे में भी मैं आपको बताता हूँ, सो don't worry. सो ये सिनेमा व्यू है, और उसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगा टॉगल शोइंग मीडिया पैन्स, यानी कि मीडिया पैन यहाँ पे दिखाएगा, और यह है मीडिया ब्राउजर। तो हमें इसकी जरूरत पड़ती नहीं है वैसे, आप इसके साथ आप यहाँ पे काम कर सकते हो। तो अभी मैं इस पर क्लिक करूंगा और यहाँ से देखिए सी डी ई एफ दिख जाएगा, जहां से आपको फुटेज लेकर आना है। इधर आते हैं तो इधर में आपको कुछ चीजें मिलेंगी, जैसे ये है हाइड this log, ये पूरा लॉग आपको दिखाएगा। और उसके बाद आपको यहाँ पे आओगे तो यहाँ पे कुछ मिलेगा आपको सबमिट, अगर कुछ बग रिपोर्ट है, फुल स्क्रीन्स वगैरह करना है तो यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे कुछ सेटिंग से रिलेटेड है, लाइक कैश फाइल वगैरह कहाँ पे डालना है, क्या साइज रहेगा, ये सारी चीजें, अगर कोई क्लियर कैश करनी है तो वो सारी चीजें आपको यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाएगा सपोर्ट वेब पेज, जरूरत नहीं है, और यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही है तो ये सबको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे हेल्प का मेन्यू है जो आपके शायद ही किसी काम में आएगा। यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो ये देखो यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे एक पूछेगा आपसे येस, अगर आप कर देते हो तो आपका जो पीएफ ट्रैक सॉफ्टवेयर है वो बंद हो जाएगा। So this is the exit का बटन, आप एग्जिट करेंगे डायरेक्टली बंद हो जाएगा।
नीचे आते हैं तो इधर प्लेबैक है, सारे प्लेबैक के ऑप्शंस हैं, लाइक फॉरवर्ड बैकवर्ड सारी चीजें हैं, और इधर भी छोटी छोटी चीजें हैं, तो ये बाद में आपको समझ में आएंगी। जैसे ही आपने प्रोजेक्ट क्रिएट करा, यहाँ पे इंट्रोडक्शन का आया एंड सेकंड वाला जो टैब है वो मिलेगा आपको इंपोर्ट पैनल, यानी कि यहाँ पे सारे इंपोर्ट पैनल्स मिल जाएंगे। And this is your like nodes panel, like यहाँ पे नोड आपको दिखेंगे, जो जो नोड्स आपको चाहिए वो सारी चीजें आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। तो चलिए सबसे पहले तो एक फुटेज को इंपोर्ट करते हैं, क्योंकि फुटेज इंपोर्ट करेंगे तभी आपको बाकी की चीजें थोड़ी सी समझ आएगी। सो because ये इंट्रोडक्शन क्लास है तो ज्यादा हम डिटेल्स में यहाँ पे नहीं जाएंगे, हम लोग बेसिक वाली चीजें बात करेंगे, सारा इंटरफेस को समझेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। तो हम आते हैं यहाँ पे और यहाँ से मैं ले लेता हूँ एक <clears throat> अपना लाइक सो यहाँ पे आपको बहुत सारे फुटेज मिल जाएंगे, तो हम देख लेते हैं लाइक ये वाला। सो देखिए यहाँ पे भी एक एक आपको फुटेज दिख रहा होगा, इसको थोड़ा नीचे लाओ, यहाँ पे भी एक दिख रहा है, यहाँ पे भी एक दिख रहा है। तो सपोज ये वाला फुटेज मुझे लेना है, तो लेना कैसे है, तो इसको यहाँ से उठाना है और यहाँ पे ऐसे ड्रैग करके छोड़ देना है। जैसे ही आप यहाँ पे ड्रैग करके छोड़ेंगे ये ऑटोमेटिकली सिनेमा मोड में आ जाएगा और ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिलनी शुरू हो जाएंगी। सो ये आपका फुटेज यहाँ पे आ चुका है, ठीक है, आ गया है। अब आप इसको प्ले करके देख सकते हैं, तो यहाँ से आप प्ले बटन पे क्लिक कीजिए, तो ये देखिए आपका यहाँ पे ये पूरे अच्छे तरीके से ये आपको यहाँ पे प्ले हो रहा है, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से प्ले हो रहा है। तो और स्टॉप करना, स्टॉप आप कर सकते हो। नेक्स्ट और लास्ट में जाना है तो यहाँ पे सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। There is a frame range which is ninety seven, which is ninety seven. Actually जो फ्रेम रेंज है नाइंटी सेवन का मतलब क्या है कि अभी जो आप कर्सर रखे हैं वो नाइंटी सेवन पे है, ठीक है। This is the end frame range, this is the start. अगर आपको स्टार्ट सपोज मान लो कि हमें पचास से करना है, तो मैं यहाँ पे लाइक ऐसे फिफ्टी टाइप कर दूंगा, तो ये हमारा पचास से स्टार्ट हो गया। देखिए फिफ्टी से स्टार्ट हो गया फिफ्टी फाइव तक। सो मैं इसको करता हूँ जीरो से, तो ये भी हमारा जीरो से स्टार्ट है। अगर सपोज आपको जीरो से लेकर सिक्सटी तक चाहिए तो आप इधर आकर सिक्सटी टाइप कर दीजिए, आपका ये जीरो से सिक्सटी तक ही रहेगा, बाकी आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये तो हो गए आपके यहाँ पे। <clears throat> उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे और भी ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे और इधर भी आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे ये सिंगल व्यू है, अगर आप यहाँ पे जाएंगे तो आपको डबल व्यू मिलेगा। अगर आप ऐसे जाएंगे तो लाइक कुछ इस तरीके से आपको मिल जाएगा, ortho down and this one. यहाँ पे जाते हैं तो आपको चार व्यू मिल जाता है, ortho back, ortho down, like perspective and your final one. So ज्यादातर हमें ये और इसकी जरूरत पड़ती है। ये जो है ये ग्रिड से रिलेटेड है, तो इसका अभी आपको समझ नहीं आएगा, इसको हम लोग लेटर ऑन बात करेंगे।
अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे आपको क्लिप इनपुट उसकी डिटेल्स दिखा रही है। क्लिप इनपुट का नाम है table with paper, and table with paper जो है इतना रिजोल्यूशन का है, टी जी ए फॉर्मेट में है, फ्रेम रेट है पच्चीस, पिक्सल एस्पेक्ट है वन, एंड कैस्ट कुछ इतना एम बी जनरेट करने वाला है। तो ये सारी चीज आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। अगर आप यहाँ पे एक और नोड पेज क्रिएट करना चाहते हैं, सपोज मान लो कि एक और आपको ट्रैकिंग करनी है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके एक नया नोड पेज क्रिएट कर सकते हैं। This is basically node page. Delete करना है तो माइनस पे क्लिक कर दीजिए, वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा। अगर आप इस पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे ये सारी इंफॉर्मेशन देगा। ध्यान से देखिए, सबसे पहले क्या दिख रहा है आपको यहाँ पे, तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमें हमारी फुटेज दिख रही है। उसके बाद दिखा रहा है यहाँ पे कि नेम क्या है तो ये है, डेट क्या है तो ये डेट है आपका, एंड टाइप क्या है तो टी जी ए है, करंट प्रीसेट क्या है तो थाउजेंड एटी पी में है, एंड उसके बाद डी इंटरलेस नन है इसका, फिल्म स्टॉक वगैरह कुछ नहीं है, फ्रेम रेट ट्वेंटी फाइव है, स्टार्ट है जीरो से और एंड है वन वन फोर पे, ड्यूरेशन एक सौ पंद्रह है, साइज इतना है, एंड पाथ ये है, एंड फुटेज जो है आपका ओके है। अगर इसमें फुटेज में कुछ भी प्रॉब्लम हो गया, जैसे ये फुटेज मिसिंग है तो यहाँ पे लिख देगा आपका मिसिंग, और यहाँ पे आपको ऐसे क्वेश्चन मार्क का एक साइन आ जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आपकी सारी डिटेल्स यहाँ पे मिल जाती हैं अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो। वापस से क्लिक कर दीजिए, चला जाएगा। ठीक है, ये तो हो गई कि यहाँ की बात है। अगर हम नीचे आते हैं तो नीचे में यहाँ पे कर्व एडिटर मिलेगा। This is the curve editor. अगर आपको कर्व पे काम करना है तो वो बाद में समझ में आएगा आपको। यहाँ पे आपको मिलेगा ये लाइक कट, सो देखो cut selected and this is like यहाँ पे कुछ मिल जाएगा आपको कॉपी सेलेक्टेड, डिलीट करना है, डिलीट पे जैसे जाएंगे वाई, अभी वाई लिख के क्वेश्चन मार्क है, मतलब ये आपसे पूछ रहा है कि क्या आप इसको डिलीट करना चाहते हैं। अगर आप इस पर क्लिक कर देंगे तो ये मान लेगा कि यस आप डिलीट करना चाहते हैं और आपका ये जो फुटेज है वो डिलीट हो जाएगा। ये है फुल स्क्रीन के लिए, मतलब बीच में एकदम सेंटर में इसको कर देने के लिए। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। इधर भी कुछ चीजें यहाँ पे आ गई हैं, लाइक नोट पे अगर आप क्लिक करते हो नोट्स पे, तो यहाँ पे उससे रिलेटेड कुछ नोट्स हैं, आप यहाँ पे नोट्स भी लिख सकते हो जो भी आपको इससे रिलेटेड नोट्स देने हैं। अदरवाइज आप नॉर्मली आप यहाँ पे जनरल यहाँ पे आ जाइए और ये प्रोजेक्ट वाले पैनल पे रहिए। आपको अगर कुछ नोट्स वगैरह लेने हैं तो आप यहाँ से भी नोट्स सर्च कर सकते हो, और इसके और भी तरीके हैं वो मैं बाद में आपको बताता हूँ, सो don't worry. इस पर आप डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा। गलती से अगर ये कभी नहीं मिले तो आप यहाँ पे डबल क्लिक कर देंगे तो इधर में ये चीज आपको शो करने लगेगा। ये चीज तो मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे भी पच्चीस एफ पी एस है, अगर आपको चेंज करना है तो आप पच्चीस एफ पी एस को यहाँ से भी चेंज कर सकते हो। देखो यहाँ पे जो भी फुटेज आता है वो इमेज सीक्वेंस में आता है, यानी कि आप डायरेक्टली किसी भी वीडियो को इंपोर्ट नहीं कर सकते हैं। So you have to convert your video footage into image sequence, whatever it may be in a Targa और लाइक जेपेग और पी एन जी और TIFF, it's it possible, but image sequence होनी चाहिए।
और इमेज सीक्वेंस जब होती है तो आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि जब आप इमेज सीक्वेंस के किसी भी इमेज सीक्वेंस के जब आप राइट क्लिक करके उसको डिटेल्स चेक करोगे, उसकी प्रॉपर्टीज उस फुटेज की, वहां पे आपको एफ पी एस नहीं दिखाएगा, वहां पे आपको एफ पी एस नहीं दिखाएगा। तो आपको एफ पी एस कहां से देखना है, जैसे अगर मैं आपको दिखाऊं, चलिए मैं आता हूं। सो, यहाँ पे मैं आ गया हूं और ये देखिए हमारा फुटेज है जो अभी अभी मैं यूज कर रहा था। सो, अगर मैं इस पर राइट क्लिक करूं और इसके डिटेल्स चेक करूं तो आपको यहाँ पे डिटेल्स में एफ पी एस आपको नहीं दिखाएगा, because ये इमेज में कन्वर्ट हो गया और किसी भी सिंगल इमेज का एफ पी एस नहीं होता है, तो ये यहाँ पे नहीं दिखाएगा। तो ये कैसे पता चलेगा भाई कि कहां से मैं लाऊं, तो इसकी ओरिजिनल फुटेज को आपको चेक करना होगा, जहां से आपने इसको कन्वर्ट किया था उस फुटेज को। जैसे अभी वो फुटेज मेरे पास पता नहीं कहां पे है, तो मैं इसका चेक करके आपको दिखाता हूं। तो उस वीडियो को चेक करेंगे, डिटेल में जाएंगे तो यहाँ पे आपको एफ पी एस दिखा देगा। तो जो उस ओरिजिनल वीडियो की एफ पी एस रहेगी वही एफ पी एस आपको यहाँ पे सेट करना है। और मोस्ट ऑफ the cases क्या होता है कि पीएफ ट्रैक ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेता है कि आपका ये किस एफ पी एस में है। अगर नहीं डिटेक्ट करा या कोई डाउट है तो आप कर सकते हो। तो ये हो गया अभी हमारा। और उसके बाद हम और क्या था, हाँ ओके, सो अभी आते हैं इधर। तो इधर में बहुत सारी चीजें हैं, तो इसका हम बात करेंगे जब हम इसको ट्रैक करेंगे। इन चीजों को जब मैं ट्रैक करके आपको दिखाऊंगा तब मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा कि यहाँ पे क्या क्या ये सारी चीजें क्या है। अब यहाँ जो पीएफ ट्रैक में जो ट्रैकिंग होती है वो दो तरीके से होती है, ठीक है। पीएफ ट्रैक के अंदर जो मतलब ट्रैकिंग का जो तरीका है वो बेसिकली दो है, एक होता है मैनुअल ट्रैक और एक होता है ऑटो ट्रैक। ऑटो ट्रैक में वो ऑटोमेटिकली ट्रैक करेगा और मैनुअल ट्रैक में आपको मैनुअली ट्रैक पॉइंट बिठा बिठा के आपको ट्रैकिंग करनी पड़ सकती है, करनी पड़ सकती है नहीं करनी पड़ती है। तो it's it's depend on your footage requirement और it's completely depends on footage की आपका फुटेज कैसा है। कभी कभी ऑटो ट्रैक से बहुत अच्छा रिजल्ट मिल जाता है, कभी कभी सिर्फ मैनुअल ट्रैक से रिजल्ट मिल जाता है, और कभी कभी तो दोनों को यूज करके रिजल्ट को लाना पड़ता है। तो ये टोटली आप पे डिपेंड करता है, आपके फुटेज पे डिपेंड करता है कि आपका फुटेज कैसा है, उसी हिसाब से आप ये चीज करेंगे। अगर आपने सोचा कि नहीं यार ऑटो ट्रैक में ज्यादा मेहनत नहीं है, चलो ऑटो ट्रैक ही कर लेते हैं, तो ये ऐसे में रिजल्ट आएगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। मैं थोड़ा सा आपको एक झलक दिखाता हूँ ऑटो ट्रैक की। तो देखिए यहाँ पे अगर ऑटो ट्रैक करना है तो लाएंगे कहाँ से, सो आपको जाना है ये नोड में और यहाँ पे आपको मिलेगा ऑटो ट्रैक। आप यहाँ से ड्रैग करके यहाँ पे छोड़ दीजिए, जैसे ही छोड़ेंगे ये इसके साथ ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि नहीं मुझे यहां से नहीं लाना है, बार बार वहां कौन जाएगा, तो आप इसको सिलेक्ट करें, पहले इसको डिलीट कर लें। यस, देखिए ये डिलीट हो गया। डबल क्लिक करें, आपकी फुटेज है। आप यहाँ पे ऐसे भी ला सकते हैं, राइट क्लिक करिए, ट्रैकिंग में जाइए एंड then auto track पे क्लिक कर दीजिए। क्या करना है, right click, tracking, auto track. जैसे ही करेंगे यहाँ पे ऑटो ट्रैक आ गया, इसको इसके साथ कनेक्ट कर दीजिए। कनेक्ट करने के बाद आपको ट्रैक करने के लिए बहुत सिंपल सा चीज है, आपको यहाँ पे जस्ट यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा ऑटो ट्रैक का, आप इस पर क्लिक कर दो और ये अभी ऑटोमेटिकली आपके फुटेज को ट्रैक करना शुरू कर दिया है।
ठीक है, ये ऑटोमेटिकली आपके फुटेज को ट्रैक करना शुरू कर दिया है और ये जो है ऑटोमेटिकली पॉइंट भी जनरेट करता है। और मैनुअल ट्रैक को यहाँ पे हम लोग बोलते हैं यूजर ट्रैक। और ये देखो ये फ्रंट से जाएगा, मतलब कि बोथ साइड ट्रैकिंग करता है ये, पहले यहां से वहां जाएगा एंड तक और एंड से फिर स्टार्ट में जाकर ये फिनिश करेगा। तो ये देखिए हमारी ट्रैकिंग अभी यहाँ पे हो चुकी है। ठीक है, मैनुअल ट्रैक की अगर हम बात करें तो मैनुअल ट्रैक में क्या होता है कि मैनुअल ट्रैक को आप यहाँ पे राइट क्लिक कीजिए, जैसे इसके ऊपर राइट क्लिक कीजिए यहाँ पे ऐसे, और यहाँ पे आइए और यहाँ पे आपको मिलेगा user track. This is a manual track. So user track में आपको यहाँ पे मैनुअली ट्रैकिंग बनाना पड़ेगा। कैसे बनाना पड़ेगा, तो यहाँ पे देखो एक क्रिएट का बटन है और मैंने यहाँ पे जाकर ऐसे क्रिएट कर दिया कर दिया यहाँ पे क्रिएट। थोड़ा सा इसको ऐसा बड़ा कर लेते हैं। अभी मैं इसके बारे में डिटेल्स में नहीं बता रहा हूँ, डिटेल्स में इसके आने वाले क्लासेस में मैं हंड्रेड परसेंट बताऊंगा। सो अभी मैं सिर्फ इंट्रोडक्शन आपको दे रहा हूँ इसका, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए पहले सॉफ्टवेयर, ये सॉफ्टवेयर क्या है, then आपको काम करना आसान हो जाएगा। यहाँ पे हम आ गए और यहाँ पे आपको मिल जाएगी ट्रैकिंग की ऑप्शंस। सो आप यहाँ पे जाकर इसको ट्रैक कर लीजिए। तो देखिए मैनुअल ट्रैक का जो रिजल्ट है ना, अक्सर बहुत बढ़िया रिजल्ट होता है। मैनुअल ट्रैक का जो रिजल्ट होता है वो काफी अच्छा ही होता है। अगर आप यहाँ से अभी प्ले करके चेक करोगे तो देखिए बहुत अच्छे से ये आपका ट्रैक हो चुका है। जब आप इसको ट्रैक कर लेंगे तब यहां से आपको कर्व एडिटर में भी ये चीजें आपको दिखनी शुरू हो जाएंगी। ये देखिए जो पहले नहीं दिख रहा था वो इसलिए नहीं दिख रहा था क्योंकि हमने कोई ट्रैक नहीं किया था, और यहाँ पे वही चीज दिखेगा जो आपका आपने ट्रैक किया है, तभी यहाँ पे उसका कर्व दिखाएगा, अदरवाइज नहीं दिखाएगा। वापस से मैं आ जाता हूँ ट्री व्यू में। तो ये देखिए ये दोनों ट्रैकिंग कुछ इस तरीके से आप कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे ऑटो ट्रैक तो चाहिए नहीं, तो आप ऑटो ट्रैक को यहाँ से डिलीट कर दीजिए, मतलब हटा दीजिए। इन फ्यूचर अगर जरूरत पड़ेगा तो आप कनेक्ट कर सकते हैं, और नहीं तो अगर आप कंफर्म है कि आपको ये नहीं चाहिए तो आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये है पीएफ ट्रैक का बेसिक इंट्रोडक्शन कि आपका फंडामेंटल क्या है। तो आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए और होप्स हो कि आपको बहुत अच्छे से समझ में भी आया होगा। इसमें बहुत सारी चीज़ों के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, तो इस पूरे सीरीज को आप फॉलो कीजिएगा। और इस सीरीज का मैं कोशिश करूंगा कि दो दो तरीके का नाम रहेंगे। एक तो रहेगा पीएफ ट्रैक, जिसमें सिर्फ पीएफ ट्रैक से रिलेटेड चीज़ें रहेंगी, और एक सीरीज का मैं नाम रखूंगा मैच मूव, जिसमें मैच मूव से रिलेटेड चीज़ें जाएंगी। तो प्लीज़ इसको अच्छे से फॉलो कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, क्योंकि इससे बेहतर चैनल आपको वीएफएक्स सीखने के लिए कहीं नहीं मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video.